हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका JE CLASSES Meerut परिवार में। मैं हूं मोनिका पाल और मैं आपको पढ़ा रही हूं डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स। तो सभी स्टूडेंट्स जल्दी से हमारे साथ लाइव जुड़ जाइए और आप जो स्टूडेंट्स हमारे साथ ऑलरेडी लाइव जुड़ गए हैं वो अपने सभी दोस्तों को, अपने क्लासमेट्स को इस क्लास को फटाफट से शेयर कर दीजिए ताकि वो भी हमारे साथ लाइव जुड़ जाए। ठीक है बच्चों, तो इतने सभी स्टूडेंट्स हमारे साथ लाइव जुड़ते हैं, हम डिस्कशन इस बात पे कर लेते हैं कि हमने कौन-कौन से टॉपिक अभी तक कंप्लीट कर लिए हैं। तो बेसिकली हम कॉम्बिनेशनल सर्किट में अर्थमेटिकल सर्किट्स को पढ़ रहे थे। मैंने आपको बताया था अर्थमेटिकल सर्किट्स वो सर्किट होते हैं जो अर्थमेटिकल ऑपरेशंस को परफॉर्म करने के काम आते हैं। अर्थमेटिकल ऑपरेशन से मतलब है गणितीय ऑपरेशन, और गणितीय ऑपरेशन में मेनली दो तरह के ऑपरेशंस हमारे होते हैं, एडिशन और सब्ट्रैक्शन। आप सभी जानते हैं कि जो जोड़ने के लिए संख्याओं को, बाइनरी बिट्स को जोड़ने के लिए जो प्रोसेस फॉलो किया जाता है वो कहलाता है बाइनरी एडिशन। इसी तरह से बाइनरी बिट्स को घटाने के लिए जो प्रोसेस आप फॉलो करते हैं वो कहलाता है बाइनरी सब्ट्रैक्शन। जबकि जो मल्टीप्लिकेशन डिवीजन भी हमने पढ़ा था, जब हमने आपको बाइनरी ऑपरेशन वाला टॉपिक कराया था, तो बाइनरी ऑपरेशन में चार तरह के ऑपरेशन मैंने आपको कराए थे, जिसमें binary addition, binary subtraction, binary multiplication और बाइनरी डिवीजन भी आपको कराया था। तो लास्ट क्लास में भी हमने डिस्कस किया था, मैंने आपको बताया था एक्चुअली जो बाइनरी मल्टीप्लिकेशन होता है वो बाइनरी एडिशन के जैसा ही होता है। जब आप किसी नंबर को मल्टीप्लाई करते हो that means उसमें आप सक्सेसिव एडिशन ही करते हो। सिमिलरली जब आप किन्हीं नंबर में, अ, डिवाइड करते हो दो नंबर को तो आप सक्सेसिव सब्ट्रैक्शन करते हो। तो देखा जाए कुल मिला के जब भी हम चाहे, अ, डिवीज़न की बात कर रहे हो चाहे मल्टीप्लिकेशन की, तो उसमें भी मेनली एडिशन और सब्ट्रैक्शन अर्थमेटिकल ऑपरेशन ही फॉलो किया जाता है। इसीलिए अभी मैंने आपको कहा कि अर्थमेटिकल ऑपरेशंस में, that means गणितीय ऑपरेशन में एडिशन और सब्ट्रैक्शन हमारे मेन ऑपरेशन होते हैं। तो उन एडिशन और सब्ट्रैक्शन को परफॉर्म करने के लिए दो तरह के अर्थमेटिक सर्किट यूज में लाए जाते हैं। पहला एडर, हिंदी में इसे एडर या जोड़क कहते हैं, और दूसरा होता है हमारा सब्ट्रैक्टर।
तो बेसिकली एडिशन के लिए जो सर्किट यूज में लाए जाते हैं उन्हें कहते हैं हम एडर, और सब्ट्रैक्शन के लिए जो सर्किट यूज में लाया जाता है उसे कहते हैं हम सब्ट्रैक्टर। ये एडर और सब्ट्रैक्टर के फर्दर दो टाइप हो सकते हैं, एक हाफ एडर और दूसरा होता है फुल एडर। सिमिलरली सब्ट्रैक्टर के भी दो टाइप होंगे, हाफ सब्ट्रैक्टर और फुल सब्ट्रैक्टर। ठीक है, तो सबसे पहले हमने आपको एडर सर्किट के बारे में बताया था। एडर सर्किट एक ऐसा सर्किट है जो बाइनरी बिट्स को जोड़ने के काम आता है। इसमें दो प्रकार के सर्किट हो सकते हैं, हाफ एडर और फुल एडर। किन्हीं दो सिंगल बाइनरी बिट को ऐड करने के लिए हाफ एडर का प्रयोग किया जाता है और तीन बिट की बाइनरी संख्या को ऐड करने के लिए हम फुल एडर का यूज़ करते हैं। देखिए यहाँ जो मैं कह रही हूँ दो बिट तीन बिट, दो बिट का अर्थ का मतलब है एक सिंगल बिट, जैसे मैं वन को ऐड कर रही हूँ जीरो में, तो आप देख रहे हो एक बाइनरी बिट सिंगल बिट है और ये भी एक बाइनरी बिट है सिंगल बिट। इसी तरह से हाफ एडर में क्या होता है, ट्रिपल एडिशन होता है, यानी इस तरीके से एडिशन होगा। इसमें इंडिविजुअल तीन अलग-अलग बिट होती हैं जो कि सिंगल बिट होती हैं, उनका एडिशन होता है। तो हाफ एडर में क्या होता है हमारी, अगर हम बात करें इनपुट और आउटपुट की, तो इसमें इनपुट होती हैं दो और इसमें नंबर ऑफ इनपुट्स होते हैं हमारे तीन और आउटपुट दोनों में होती हैं दो। कौन सी आउटपुट होती है बच्चों, आपको बताया था हमने, है ना। फटाफट से बताइए मुझे, आप कमेंट बॉक्स में ड्रॉप करके हमें बताइए कि कौन कौन सी आउटपुट होती है, मैं आपको नहीं बताऊंगी ये, ठीक। उसके बाद हम बात कर लेते हैं सब्ट्रैक्टर की। मेनली जो हमारा टॉपिक अभी चल रहा है वो चल रहा है सब्ट्रैक्टर, ठीक। तो सब्ट्रैक्टर एक प्रकार का सर्किट है, एक प्रकार का अर्थमेटिकल सर्किट है जिसका यूज बाइनरी संख्याओं को घटाने के लिए किया जाता है। तो यानी सब्ट्रैक्टर के द्वारा हम बाइनरी बिट्स को घटा सकते हैं। तो सब्ट्रैक्टर भी दो प्रकार का होता है, हाफ सब्ट्रैक्टर और फुल सब्ट्रैक्टर। सेम कॉन्सेप्ट है जैसा एडर में है। अगर दो सिंगल सिंगल बाइनरी बिट को सब्ट्रैक्ट करना हो तो फुल सब्ट्रैक्टर का यूज किया जाता है और, अ, सॉरी हाफ सब्ट्रैक्टर का यूज किया जाता है, और तीन सिंगल सिंगल बिट को सब्ट्रैक्ट करने के लिए फुल सब्ट्रैक्टर का यूज किया जाता है। हमने आपको बताया था सब्ट्रैक्टर चाहे कुछ भी हो, उसमें आउटपुट जो होती हैं वो दो होती हैं। कौन-कौन सी होती हैं? एक होती है डिफरेंस जिसे रिप्रेजेंट करते हैं हम डी से, और दूसरा होता है बोरो जिसे रिप्रेजेंट करते हैं हम बी से, ठीक है। और इनपुट अलग-अलग हो सकती हैं, जैसे कि हाफ सब्ट्रैक्टर के लिए इनपुट कितनी होती है, हाफ सब्ट्रैक्टर के लिए इनपुट होती है दो और फुल सब्ट्रैक्टर के लिए इनपुट होती है तीन, लेकिन आउटपुट दोनों में दो ही होंगी, डिफरेंस और बोरो। तो इतना हम अभी तक पढ़ चुके थे। मैंने आपको एक क्विक और शॉर्ट ओवरव्यू दे दिया कि कितनी सारी चीज़ें हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। देखिए ऐसा हमेशा होता है, हम प्रेजेंटली जो टॉपिक पढ़ रहे हैं, अगर हम देखें कि हमारे सिलेबस में जो टॉपिक्स दिए होते हैं वो कहीं ना कहीं एक सीक्वेंस में, एक सही ऑर्डर में दिए होते हैं, क्योंकि जो नेक्स्ट टॉपिक होता है वो कहीं ना कहीं प्रीवियस टॉपिक से रिलेटेड होता है। जैसे अगर आपको एडर का कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया तो सबट्रैक्टर का ऑब्वियसली आपको आएगा आएगा। तो इसलिए कहा जाता है रेगुलर क्लासेस लें, रेगुलर सारी क्लास अटेंड करें, क्योंकि अगर आप देखें तो टॉपिक कहीं ना कहीं इंटरकनेक्टेड होते हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। अगर आपको प्रीवियस टॉपिक ही क्लियर नहीं है तो आपको नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने में थोड़ी परेशानी आएगी, ठीक। तो आप हमारे एडर वाली जो क्लासेस हैं, जो जिसमें हमने आपको हाफ एडर, फुल एडर और full adder using half adder कराया है, वो बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। मैंने आपको बताया था फुल एडर का क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, तो आप वो वो जो हमारी क्लासेस हैं उनको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप हमारी जो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स की प्लेलिस्ट है उसमें जाकर भी क्लासेस को चेक कर सकते हैं। आप जाएंगे, हमारे चैनल का नेम है JE CLASSES, और JE CLASSES Meerut परिवार के जो चैनल पर आप जैसे ही जाएंगे तो उसमें आपको प्लेलिस्ट के ऑप्शन पर आप जाइए और प्लेलिस्ट के ऑप्शन पर आप थोड़ा सा उसे स्क्रॉल करेंगे तो वहाँ पर आपको डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स की प्लेलिस्ट मिल जाएगी और उस प्लेलिस्ट में आप सारी क्लासेस चेक कर सकते हैं, ठीक है। इसीलिए कहा जाता है रेगुलर क्लास लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे यहाँ JE CLASSES Meerut परिवार की टीम हर एक सब्जेक्ट के लिए इतना डेडिकेशन से आपके लिए लगी हुई है और सारे ही सब्जेक्ट को रेगुलर हम आपको क्लासेस प्रोवाइड कराते हैं। तो रेगुलर क्लासेस का जो शेड्यूल है वो टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध है। हमारे टेलीग्राम चैनल का नेम आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है बच्चों, तो आप टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, ठीक है। टेलीग्राम चैनल पर जुड़ने के आपको मल्टीपल बेनिफिट्स होंगे, बहुत सारे बेनिफिट आपको होने वाले हैं। क्या-क्या बेनिफिट होने वाले हैं? नंबर वन, आपको रेगुलर क्लासेस का शेड्यूल पता रहेगा, आप अपडेट रहेंगे कि कौन से सब्जेक्ट की क्लास कौन से समय पर चलने वाली है। दूसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है आपके नोट्स। देखिए क्लास में जो टीचर आपको बताता है वो आपको टॉपिक का कॉन्सेप्ट क्लियर करता है, बट नोट्स या बुक्स जो होते हैं उनकी अपनी अहमियत होती है, क्योंकि नोट्स या किताबों से आपको लिखने का तरीका क्लियर होता है कि आप कॉपी में लिखेंगे क्या। भले ही आपको कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो गया, बट आप उस कॉन्सेप्ट को सही शब्दों में रिप्रेजेंट नहीं कर पा रहे, तो आपके सेमेस्टर में मार्क्स आना थोड़ा मुश्किल आ जाएगा। तो आप क्या करें, नोट्स को प्रेफर करें। नोट्स हम आपको देंगे, वो भी टेलीग्राम चैनल पर पीडीएफ फॉर्म में आपको अवेलेबल कराए जाएंगे। साथ ही साथ बीटीयूपी से संबंधित जितनी भी इंपॉर्टेंट जानकारी है, जितने इंपॉर्टेंट नोटिस हैं, वो सब आपको शेयर किए जाएंगे, जिससे आप अपडेट रहेंगे। तो आप देखिए काफ़ी सारे बेनिफिट आपको होने वाले हैं। आपको रेगुलर क्लासेस का शेड्यूल आपको अपडेट करते रहेंगे हम, आपको पीडीएफ नोट्स भी उपलब्ध कराए जाएंगे और आपको बीटीयूपी से संबंधित सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हम वहाँ पर शेयर करेंगे। तो आप आज ही हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए और अगर आप ऑलरेडी वहाँ पर जुड़े हुए हैं तो अपने दोस्तों को, अपने फ्रेंड्स को, अपने क्लासमेट्स को, डिप्लोमा के जितने भी बच्चे आपके कॉन्टैक्ट में हैं, सभी को ज़्यादा से ज़्यादा टेलीग्राम चैनल का नेम शेयर करें ताकि वो हमारे साथ जुड़ जाएं। और बच्चों आप जैसे भी क्लासेस लेते हैं, आप क्लासेस लेने के बाद भले ही आप ऑनलाइन अटेंड करते हैं या बाद में देखते हैं, जैसे भी आप क्लास अटेंड करते हैं तो आप एटलीस्ट अपना फीडबैक, अपने पॉजिटिव जो एक्सपीरियंसेस हैं वो हमारे साथ शेयर कीजिए। आप कैसा महसूस करते हैं, कहीं आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही, कोई टेक्निकल, पर्सनल या सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई परेशानी आप फेस तो नहीं कर रहे हैं, वो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं ताकि आपके एक्सपीरियंस हम तक पहुंच पाए और हमें भी आपसे बहुत सारी पॉजिटिविटी मिले। एक्चुअली ये जो आप जितने भी कमेंट्स, अपनी फीलिंग्स हमारे साथ शेयर करते हो, जब हम कमेंट्स पढ़ते हैं, कोई टीचर अपना कमेंट पढ़ता है तो बहुत एक वो बहुत टॉप ऑफ द स्काई एक फीलिंग होती है, बहुत पॉजिटिव फीलिंग होती है। तो आप अपना मोटिवेशन, अपनी पॉजिटिव फीलिंग इसी तरीके से हमारे साथ बनाए रखें, अपने एक्सपीरियंसेस, अपने फीडबैक हमें कमेंट करके शेयर करते रहें। साथ ही साथ बच्चों आपको टेलीग्राम चैनल पर डाउट ग्रुप की फैसिलिटी भी दी गई है। जो बच्चे ऐसे हैं जो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स की न्यूमेरिकल पोर्शन को सॉल्व करते होंगे तो ऑब्वियस सी बात है कहीं ना कहीं आपको दिक्कत ज़रूर आती होगी, आपका आंसर सही ना आ रहा हो या आपको जो एग्जाम्पल दिया है कोई सॉल्ड फॉर्म में वो आपको समझ में ना आ रहा हो कोई स्टेप, स्पेशली आपको बूलियन अलजेब्रा के क्वेश्चन में दिक्कत हो सकती है, आपको नंबर सिस्टम में दिक्कत हो सकती है, है ना, आगे के मैप के जो क्वेश्चन है के मैप के क्वेश्चन में दिक्कत हो सकती है। तो ऐसी जितनी भी आपकी न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है या आपके और कोई थ्योरेटिकल प्रॉब्लम भी आपको समझ में नहीं आ रही है तो उसके डाउट क्वेरीज आप डाउट ग्रुप पे भेज सकते हो। डाउट ग्रुप का नाम आप नोट कर लें जो कि है JEC poly third sem, ठीक है, JEC poly third sem doubt group के नाम से आपको वो ग्रुप मिल जाएगा। आप टेलीग्राम चैनल पर उसे सर्च करें और आप वहाँ पर इजीली ज्वाइन हो सकते हैं। तो हमारी वीकली डाउट क्लास जो हम कराएंगे उसमें आपके doubts one by one clear कराए जाएंगे। तो आप रेगुलर क्लासेस अटेंड करते रहिए और रेगुलर प्रैक्टिस करते रहिए। जो भी आपके इशू आते हैं, डाउट आते हैं, उसे सॉल्व करने के लिए हम लोग यहाँ पर आपके लिए हमेशा अवेलेबल हैं। ठीक है बच्चों, तो हम अभी तक एडर सर्किट के बारे में बहुत डिटेल में बहुत अच्छे से पढ़ चुके, बहुत अच्छा, आसान, इम्पॉर्टेंट और गेनिंग टॉपिक है।
क्योंकि इसमें पाँच नंबर आपको बहुत ही आसानी से मिल जाने वाले हैं। फुल एडर सर्किट का कॉन्सेप्ट अगर आपको समझ में आ गया, मैंने बताया था चाहे एडर सर्किट हो, सबट्रैक्टर सर्किट हो, same process should be followed. क्या होना चाहिए, आपको ट्रुथ टेबल बनानी आनी चाहिए। ट्रुथ टेबल से आप क्या करेंगे, उसका के मैप ड्रॉ करेंगे, के मैप से आप एक्सप्रेशन निकालेंगे और एक्सप्रेशन से बनाएंगे लॉजिक सर्किट। ठीक है, तो चाहे हाफ एडर हो, फुल एडर हो, हाफ सबट्रैक्टर हो या फिर फुल सबट्रैक्टर हो, सब में हम सेम प्रोसेस ही लगाएंगे। तो हाफ सबट्रैक्टर की अगर बात करें, रिसेंटली हमने हाफ सबट्रैक्टर का टॉपिक कंप्लीट कर लिया और हाफ सबट्रैक्टर और फुल सबट्रैक्टर दोनों ही टॉपिक इक्वली इंपॉर्टेंट है। एग्जामिनेशन में या तो आपसे हाफ सबट्रैक्टर पूछा जा सकता है या फिर आपसे फुल सबट्रैक्टर भी पूछा जा सकता है। दैट मीन्स अर्थमेटिकल सर्किट जो है इनमें से एडर या सबट्रैक्टर का एक क्वेश्चन ज़रूर बनेगा। तो हम बात करते हैं अपने फुल सबट्रैक्टर की। तो फुल सबट्रैक्टर के लिए सबसे पहले हम ड्रॉ करते हैं, क्या ड्रॉ करेंगे हम, इसका ब्लॉक डायग्राम। तो ब्लॉक डायग्राम बना लिया हमने सिंपल। तो इस ब्लॉक में हमने अंदर मेंशन कर दिया कि ये क्या है, फुल सबट्रैक्टर का ब्लॉक है। इसमें दो इनपुट, सॉरी इसमें तीन इनपुट होंगी, कौन सी, ए, बी और सी। क्योंकि ये फुल सबट्रैक्टर है तो इसमें नंबर ऑफ इनपुट्स कितनी होंगी, तीन होंगी। आउटपुट इसमें चाहे फुल सबट्रैक्टर हो चाहे हाफ सबट्रैक्टर हो, आउटपुट इसकी दो ही होती है, एक होता है डी और एक होता है बी। डी को हम लिखते हैं डिफरेंस और बी को लिखते हैं बोरो। तो इसके नीचे मेंशन कर देंगे। हमेशा जब भी आप कोई डायग्राम बनाएं, आप ग्राफ बनाएं, आप कोई टेबल बनाएं, उसके नीचे उसकी लेबलिंग ज़रूर करें, आप मेंशन करें कि आपने डायग्राम किस चीज़ का बनाया है। जैसे हमने ब्लॉक डायग्राम बनाया तो हम लिखेंगे this is the block diagram of half subtractor. तो block diagram of full subtractor हम मेंशन करेंगे, फुल सबट्रैक्टर का है ये। हाफ सबट्रैक्टर हम ऑलरेडी आपको बता चुके हैं, उसको भी आप प्रीवियस क्लास में चेक कर सकते हैं क्योंकि हाफ सबट्रैक्टर भी क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी बन सकती है। तो सिंपल सी बात है, हमने बहुत सिंपल सा ब्लॉक डायग्राम इसका बना दिया। तीन इसमें इनपुट होंगी ए बी सी, ये तीन इनपुट कौन सी होंगी, वो तीन बिट होंगी जिनको आप सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं। और इसके आउटपुट होंगे डी और बी। डी होगा डिफरेंस, यानी संख्याओं को घटाने पे जो रिजल्ट आता है वो कहलाता है डिफरेंस, और बी होता है जो एक्स्ट्रा बिट आप लेते हैं वो कहलाती है हमारी बोरो। तो अब इसका फटाफट से हम ट्रुथ टेबल बनाते हैं। तो ट्रुथ टेबल के लिए हम बनाएंगे सबसे पहले इनपुट की कंडीशन। तो इनपुट कंडीशन के लिए जो हम ब्लॉक बनाएंगे वो होंगे तीन, ए के लिए, बी के लिए और सी के लिए। तो ये तीनों हमारी हो गई इनपुट्स।
कौन कौन सी हो गई, ए, बी और सी। और इसकी आउटपुट हो जाएंगी, दो आउटपुट होंगी, कौन कौन सी, अभी बताया था आपको, डिफरेंस और बोरो। ये हो गई आउटपुट्स। तो मार्क कर देंगे दिस इज डिफरेंस और ये क्या है हमारा बोरो। इसे डी या बी ना लिखें, अगर आप डी और बी लिखोगे तो कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है, क्योंकि यहाँ बी हमने इनपुट वेरिएबल का नाम भी रख दिया, तो अगर आप यहाँ भी बी रखेंगे तो कंफ्यूजन हो जाएगी। अगर आप यहाँ डिफरेंस में डी लिखेंगे तो ऐसा लगेगा जैसे आपकी चार इनपुट है ए बी सी डी, तो डिफरेंस को पूरा ही लिखेंगे डिफरेंस, और बोरो को भी पूरा बोरो ही लिखेंगे। आपको अगर कॉलम छोटा पड़ रहा है तो आप डिफरेंस को D I double F dot करके भी छोड़ सकते हो, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इनपुट कंडीशन मार्क करेंगे। तो आपको बताया था अगर आपको नंबर ऑफ इनपुट पता है तो नंबर ऑफ कॉम्बिनेशन आप निकाल सकते हो। तो इनपुट कितनी है, तीन, तो कॉम्बिनेशन बनेंगे आठ। तो कैसे बनाएंगे, चार बार जीरो, एक दो तीन चार, और चार बार वन, एक दो तीन चार। और इसमें करेंगे दो बार जीरो और दो बार वन, दो बार जीरो और दो बार वन। सी में एक बार जीरो, एक बार वन, एक बार जीरो, एक बार वन, एक बार जीरो, फिर एक बार वन, एक बार जीरो और एक बार क्या आ गया, वन आ गया, ठीक। अब अगर आपको बाइनरी सब्ट्रैक्शन के रूल अच्छे से क्लियर हैं, देखिए ये जो इनपुट कंडीशन हमने मार्क करी है, ये तो चाहे आप कोई भी टेबल बनाएं, चाहे आप encoder, decoder, multiplexer, adder, subtractor, ये आगे बहुत सारे हम सर्किट पढ़ेंगे, उन सभी सर्किट में ये इनपुट कॉम्बिनेशन तो सेम ही होते हैं, यानी ये तो फिक्स है। बट आउटपुट कंडीशन जो होती है, चूंकि हम सब्ट्रैक्शन के लिए बना रहे हैं और कौन सा फुल सब्ट्रैक्टर के लिए हम टेबल बना रहे हैं, that means इनका हमें सब्ट्रैक्शन रिजल्ट यहाँ लिखना है, डिफरेंस बनाना है, और बोरो क्या आएगी वो यहाँ पर मार्क करना है। देखिए पहला जो केस बनता है इसमें सब्ट्रैक्ट करना है जीरो जीरो जीरो, यानी जब भी हम सब्ट्रैक्शन करेंगे या हम एडिशन करेंगे, फुल एडर का केस हो या फुल सब्ट्रैक्टर का केस हो, तो पहले किन्हीं दो बिट के बीच ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, यानी हम सब्ट्रैक्शन करेंगे पहले इसके और इसके बीच, फिर जो रिजल्ट आएगा उसको तीसरी बिट के साथ हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। यहाँ पर भी ऐसे होगा, पहली दो बिट के बीच सब्ट्रैक्शन होगा, फिर जो रिजल्ट आएगा उसको तीसरे बिट के साथ सब्ट्रैक्शन उसका परफॉर्म करते हैं। जैसे हमने जीरो को माइनस करा, जीरो में से तो रिजल्ट क्या आया, जीरो। अब रिजल्ट जो जीरो आया उसमें से माइनस करेंगे सी बिट को, तो जीरो में से जीरो माइनस हुआ तो डिफरेंस क्या आया, जीरो, और बोरो भी क्या आ गई, जीरो ही आ गई। अब इस केस में आइए, देखिए यहाँ पर जीरो में से जीरो गया, जीरो माइनस जीरो हुआ तो रिजल्ट क्या हुआ, मैं दूसरा मार्कर ले लेती हूँ, आपको समझने में आसानी होगी।
देखिए यहाँ पर इस वाले केस में देखिए जीरो में से जीरो गया, तो जीरो में से जीरो गया तो रिजल्ट क्या आया, ऑब्वियस सी बात है जीरो ही आया। अब फिर क्या जाएगा, जीरो में से वन नहीं जा सकता, तो आप क्या करेंगे, एक बोरो ले लेंगे। तो यहाँ पर आप क्या लेंगे, एक बोरो ले लेंगे। और बोरो लेने के बाद यहाँ क्या बन गया, ये क्या बन गया, वन जीरो। वन जीरो में से वन गया तो रिजल्ट क्या आएगा, वन ही आएगा। ठीक, अब उसके बाद तीसरी कंडीशन को देखिए, यहाँ पहला ही केस गड़बड़ हो गया। क्या हो गया, जीरो में से वन तो नहीं जा सकता, जीरो छोटा नंबर है और वन बड़ा नंबर है, तो जीरो में से वन नहीं जा सकता, तो हमें क्या लेनी पड़ेगी, एक बोरो लेनी पड़ेगी। और बोरो लेने के बाद ये बन जाएगा वन जीरो। वन जीरो में से वन जाएगा तो रिजल्ट क्या आएगा, वन ही आएगा। वन जीरो में से वन गया, रिजल्ट आया वन, वन में से जीरो गया तो रिजल्ट फिर से क्या आ गया, वन ही आ गया। नेक्स्ट कंडीशन देखिए, यहाँ पर क्या हुआ, ये फिर वही वाला केस बन गया, जीरो में से वन तो नहीं जा सकता, तो पहले ही केस में आपको क्या लेनी पड़ेगी, बोरो लेनी पड़ेगी। बोरो लेने पर यह बन गया वन जीरो, वन जीरो में से वन गया तो रिजल्ट क्या आया, वन। बट अभी रुकिए क्योंकि आपने शुरू की दो बिट का सब्ट्रैक्शन किया है। वन जीरो में से वन गया, रिजल्ट क्या आया, वन। फिर उस रिजल्ट में से तीसरी बिट को घटाइए तो रिजल्ट आया वन, वन में से फिर वन गया तो रिजल्ट क्या आया, जीरो आया। देखिए बच्चों, मैं आपको कह रही थी कि आप एडिशन सब्ट्रैक्शन अगर आपको क्लियर होगा तो ही आप एडर सब्ट्रैक्टर के कॉन्सेप्ट समझ पाएंगे। तो बाइनरी ऑपरेशन में आप एडिशन और सब्ट्रैक्शन को अच्छे से समझिए। एडिशन के रूल बहुत आसान है, एडिशन में कुछ आपको परेशानी आए, नहीं आएगी, बट सब्ट्रैक्शन में थोड़ी सी आपको प्रॉब्लम आ सकती है, इसलिए आप सब्ट्रैक्शन के जो रूल हैं वो अच्छे से बाइनरी ऑपरेशन में समझ लें। और अगर आपको एडर सर्किट बनाने में कोई दिक्कत नहीं आती है तो आपको सब्ट्रैक्टर बनाने में भी कोई परेशानी नहीं आएगी। तो अगर हम अर्थमेटिकल सर्किट बनाना चाहते हैं, आपको दो चीज़ें बनानी आनी चाहिए। पहला तो आपको एडिशन सब्ट्रैक्शन के रूल आने चाहिए। दूसरी बात, चूँकि इस टेबल से अब हम के मैप भी बनाएंगे तो के मैप के रूल्स भी आपको क्लियर होने चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि के मैप कैसे बनता है, के मैप की आउटपुट कंडीशन को किस तरीके से फिल करेंगे और के मैप में लूपिंग कैसे होती है और लूपिंग करने के बाद उनका एक्सप्रेशन कैसे लिखा जाता है। तो आप जो भी चाहे एडर कर रहे हो या सब्ट्रैक्टर कर रहे हो, अगर आप सर्किट रट रहे हैं तो एक अलग बात है, बट अगर कॉन्सेप्ट को आप डीपली समझना चाहते हो तो आपको बाइनरी ऑपरेशन अच्छे से क्लियर हो, साथ ही साथ के मैप यानी कार्नॉट मैप का टॉपिक भी अच्छे से क्लियर होना चाहिए।
जैसे कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो पहली बार क्लास ले रहे होंगे तो उनको यहाँ समझने में परेशानी आएगी कि ये वन ज़ीरो में से वन माइनस हुआ तो क्या रिजल्ट ऐसे कैसे आ गया। तो आप क्या करें, सब्ट्रैक्शन रूल को अच्छे से समझें, तब आपको ये टेबल बनानी आसानी हो जाएगी उसमें। आप यहाँ पर आते हैं तीसरी कंडीशन में, यहाँ वन में से ज़ीरो गया तो वन में से ज़ीरो गया तो रिजल्ट क्या आया, वन ही आया, और वन में से फिर ज़ीरो गया तो रिजल्ट फिर क्या आया, वन ही आया, और हमें बोरो लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी। ठीक है, यहाँ पर आइए, वन में से ज़ीरो गया तो रिजल्ट क्या आया, वन आया, और वन में से वन गया तो रिजल्ट क्या आया, ज़ीरो। यहाँ बोरो लेने की कोई ज़रूरत हमें नहीं पड़ी। ठीक है, यहाँ देखिए वन में से वन गया, रिजल्ट क्या आया, ज़ीरो, ज़ीरो में से ज़ीरो गया, रिजल्ट क्या आया, ज़ीरो, और बोरो लेने की भी ज़रूरत हमें नहीं पड़ी। इस केस में देखिए वन में से वन गया, पहली और दूसरी बिट को घटा रहे हैं आप, वन में से वन गया, रिजल्ट क्या आ गया, ज़ीरो। आप रिजल्ट में से तीसरी बिट को घटाना है, यानी ज़ीरो में से किसको घटाएंगे आप, वन को घटाएंगे। ज़ीरो में से वन घटने की पॉसिबिलिटी नहीं बन सकती, तो क्या लेंगे, बोरो लेंगे। तो अब नई बिट जो हमारी बन गई वो हो गई वन और ज़ीरो। वन ज़ीरो में से वन जाएगा तो रिजल्ट क्या आएगा, फिर से वन ही आएगा। ठीक है, तो ये हो गई हमारी truth table of full subtractor. ठीक है बच्चों, ये आपको मैं बार-बार कह रही हूँ, ये बनाने में आसानी जब भी होगी, इसको केवल ऐसे देखकर या स्क्रीनशॉट लेकर या रट लेने से कुछ नहीं होगा। आप ट्रुथ टेबल बनाना सीखें, क्योंकि आगे जो हम कॉम्बिनेशन सर्किट पढ़ेंगे और भी बहुत डिफिकल्ट सर्किट्स हमारे आएंगे, तो रटने से काम नहीं बनेगा। आप ट्रुथ टेबल बनाना सीखें और फिर ट्रुथ टेबल की सहायता से आप लॉजिक सर्किट को बनाना सीखें, तो आपको काफ़ी आसानी होगी और आपको रटने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। ठीक, उसके बाद चूंकि हमने अब इसकी ट्रुथ टेबल तैयार कर ली, ट्रुथ टेबल तैयार करने के बाद हम क्या करते हैं, आउटपुट पोजीशंस को मार्क कर लेते हैं। Y zero, Y one, Y two, Y three, Y four, five, six, seven. चूँकि इसमें तीन इनपुट हैं तो आउटपुट कंडीशन भी कितनी बनेगी, आठ बनेगी, टू की पावर थ्री, एट कंडीशन बनेगी वाई जीरो से लेके वाई सेवन तक। अब नेक्स्ट स्टेप हमें क्या करना है, हमें के मैप बनाना है। तो के मैप बनाएंगे हम तीन इनपुट के लिए। तो एक के मैप बनाएंगे हम, के मैप फॉर डिफरेंस, एक बनाएंगे डिफरेंस के लिए और एक के मैप बनाएंगे हम बोरो के लिए।
K map for बोरो। चूँकि इसकी दो आउटपुट है, इस टेबल में हमें दिखाई दे रहा है कि आउटपुट कितनी है, दो हैं, एक डिफरेंस और एक बोरो। तो हम के मैप भी कितने बनाएंगे, दो ही बनाएंगे, क्योंकि के मैप बनाते हैं आउटपुट एक्सप्रेशन निकालने के लिए। तो आउटपुट दो हैं तो के मैप भी हम दो ही बनाएंगे। यहाँ हो गई इनपुट ए बी, यहाँ हो गई सी, इनपुट ए बी और ये हो गई सी, यहाँ सी बार सी, यहाँ A bar B bar, A bar B, A B, A B का बार, यहाँ भी C bar C, A bar B bar, A bar B, A B और ए बी का बार। देखिए जब के मैप टॉपिक बच्चों हमने आपको कराया था तो के मैप के ये जो हम वेरिएबल्स लिखते हैं ये लिखने का तरीका आपको बताया था। साथ ही साथ के मैप के जो सेल्स होते हैं, आप देख रहे हैं ना बॉक्सेस जो है इसमें कितने हैं, one two three four five six seven eight, eight box इसमें है, एट बॉक्स इसमें है। ये एट बॉक्स जो है ये डिफरेंट आउटपुट कंडीशन को रिप्रेजेंट करते हैं। तो आप देख रहे हो कितनी आउटपुट है, आठ आउटपुट है वाई जीरो से लेके वाई सेवन तक। तो इन आउटपुट कंडीशन के लिए एक स्पेसिफिक बॉक्स या सेल होता है, यानी के मैप में हर एक सेल या बॉक्स जो होता है वो हर एक स्पेसिफिक आउटपुट को रिप्रेजेंट करता है। तो ये कैसे था, इसको मार्क कर लेते हैं जीरो वन टू थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स। यहाँ पर जीरो वन टू थ्री, ये फोर फाइव सिक्स सेवन। तो अब इस के मैप को फिल करेंगे। सबसे पहले कर लेते हैं डिफरेंस के लिए। आप देखिए डिफरेंस कब कब वन है, वाई वन पे और टू पे, तो वन पे भर दीजिए वन और टू पे भी क्या भर दीजिए वन, बाकी में जीरो। रुकिए ये गलती हुई, यहाँ पे भी है वन, ये कैसे हमें दिखाई नहीं दिए, ये है फोर और सेवन पे, तो फोर हमारा हो गया ये और सेवन हो गया हमारा ये। तो ये हमारा के मैप तैयार हो गया किसके लिए, डिफरेंस के लिए। सिमिलरली आप इसके के मैप को भी भरिए बोरो के लिए, तो बोरो कब का वन है, ध्यान से देखेंगे, ये, ये, ये और ये, यानी वन टू थ्री और सेवन के लिए। तो भर देते हैं वन टू थ्री और सेवन के लिए, चार बार वन है, बाकी सब क्या भर देंगे हम, जीरो ही भर देंगे। तो ये हमारा के मैप तैयार हो गया। ठीक है, अब के मैप तैयार होने के बाद दूसरा स्टेप हम क्या लेते हैं कि हम करते हैं इनकी लूपिंग। तो लूपिंग करते हैं। देखिए इसके केस में देखो आप, इस वाले डिफरेंस वाले के मैप में कहीं कोई लूपिंग पॉसिबल नहीं हो पा रही, ऑक्टेट नहीं बन रहा, क्वाड नहीं बन रहा, पेयर नहीं बन रहा, सभी के सभी सिंगल हैं यहाँ पर। तो एक ये हो गया, एक ये, एक ये और एक ये। इनका एक्सप्रेशन लिखिए फिर, इसका क्या हो गया, ए बी का बार सी बार, ठीक। इसका एक्सप्रेशन क्या हो गया, ए बी और सी। इसका एक्सप्रेशन क्या हो गया, ए बार बी बार सी। और इसका एक्सप्रेशन क्या हो गया, ए बार बी और सी का बार, ठीक है। सिमिलरली यहाँ देखो, अब यहाँ तो कुछ हो सकता है, पेयरिंग का कुछ चांस बनता है। कैसे बनता है देखो, एक पेयर तो ये बन गया, सीधे सीधे पता चल रहा है हमें। दूसरे जो बाकी पेयर बनेंगे वो ओवरलैपिंग से बनेंगे। के मैप में ओवरलैपिंग कंडीशन क्या होती है ये भी हमने कार्नॉट मैप का जब टॉपिक आपको कराया था उसमें बताया था। तो आप देखो ओवरलैपिंग से एक ये बन सकता है और ओवरलैपिंग से एक ये भी बन सकता है। तो इसमें तीन पेयर बन गए। अब इन तीन पेयर के लिए एक्सप्रेशन लिखिए, एक इसके लिए, एक इसके लिए और एक इसके लिए। सबसे पहले इसी के लिए लिख लेते हैं। यहाँ देखिए ऊपर क्या कॉमन आ रहा है, ए बार। पहले कॉलम को रीड करते हैं इस पेयर के लिए, तो इन दोनों में क्या कॉमन आ रहा है, ए बार, और रो में क्या कॉमन आ रहा है, सी। इस वाले पेयर के लिए क्या पूरी की पूरी कॉलम ही कॉमन आ रही है, ए बार बी, और रो में कुछ कॉमन नहीं आ रहा। इस वाले पेयर की बात करें तो कॉलम में क्या कॉमन आ रहा है, बी, और रो में क्या कॉमन आ रहा है, सी। तो हमने क्या कर लिया, इनकी के मैप तैयार की, और के मैप तैयार करने के बाद हमने इनकी लूपिंग करी, और लूपिंग करने के बाद इनके एक्सप्रेशन को हमने सिंप्लीफाइड वे में लिख दिया। तो कुल मिला के जो हमारा एक्सप्रेशन आएगा, ये इसे रब कर देती हूँ, आप इनका स्क्रीनशॉट लेते रहें समय समय पर जहाँ पर आपको ज़रूरत लगती है। अब हम एक्सप्रेशन निकालते हैं, तो जो एक्सप्रेशन आ रहा है किसका, डिफरेंस का, तो d is equals to क्या आ रहा है, A B bar C bar plus A bar B C bar plus A bar B bar C और प्लस ए बी सी।
ठीक है, जब इसको सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखेंगे तो D is equals to आ जाएगा A XOR B XOR C। ऐसा हमने क्यों किया, इस एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई इसलिए करा क्योंकि सिंप्लीफिकेशन से नंबर ऑफ गेट्स की आवश्यकता क्या हो जाती है, कम। तो हम चाहते हैं जो हमारा सर्किट हो वो सिंपलेस्ट फॉर्म में हो, सरल से सरल रूप में हो, सरलतम रूप में हो। तो उसके लिए हम एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करते हैं ताकि गेट्स की आवश्यकता कम हो। तो हमने इसका एक्सप्रेशन लिख दिया। दूसरा एक्सप्रेशन जो हमारा आएगा ये हो गया आउटपुट एक्सप्रेशन, यहाँ पे लिखेंगे इसके नीचे output expression for difference. Similarly आप किसके लिए लिखेंगे, बोरो के लिए। तो borrow B is equals to हो जाएगा हमारा, वहां से पता चल रहा है A bar C plus A bar B plus B C. ये हमारा हो गया बोरो के लिए एक्सप्रेशन। तो अब तो हमारा काम सारा लगभग बन गया, हमने ब्लॉक डायग्राम बना लिया। ब्लॉक डायग्राम हमने इसलिए क्योंकि हमें उसकी बेसिक थ्योरी लिखनी थी कि सबट्रैक्टर क्या होता है, सबट्रैक्टर कैसे काम करता है, कितने इनपुट्स थे, दो इनपुट्स थे, सॉरी तीन इनपुट थे, ए बी सी क्योंकि फुल सबट्रैक्टर है, और दो आउटपुट है बोरो और डिफरेंस। डिफरेंस क्या होता है, बिट को घटाने पर जो रिजल्ट प्राप्त होता है वो डिफरेंस, और जो एक्स्ट्रा बिट हम लेते हैं वो कहलाती है बोरो। फिर हमने सब्ट्रैक्शन रूल से बाइनरी के क्या बना दी, एक टेबल बना दी। टेबल से दोनों आउटपुट के लिए हमने क्या बना लिया, के मैप बना लिया, और के मैप से हमने दोनों के लिए क्या निकाल लिया, एक्सप्रेशन। तो ये हमारा हो गया आउटपुट एक्सप्रेशन फॉर बोरो। तो इतनी चीज़ें आप नोट कर लें क्योंकि मैं अब एक्स्ट्रा सब रब करने वाली हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें।
तो अब टेबल को मैं मिटा देती हूँ, इसकी कोई अभी ज़रूरत खास है नहीं। अब हमारे पास आउटपुट एक्सप्रेशन बच्चों आ गया है। उस आउटपुट एक्सप्रेशन से हम बहुत ही आसानी से क्या बना सकते हैं, उसका लॉजिक सर्किट बना सकते हैं। तो आप लॉजिक सर्किट के लिए वेरिएबल देखो कितने वेरिएबल हैं, ए बी सी तीन वेरिएबल हैं। आप देखो कहीं कहीं आपको इस वाले एक्सप्रेशन में तो केवल आपको एक्सोर गेट की आवश्यकता है, जो कि तीन इनपुट का एक्सोर हो, जिसमें आप ए बी सी फीड करो और रिजल्ट जो प्राप्त होगा वो क्या हो जाएगा, डिफरेंस। इस वाले केस में आप देखो बोरो का जो एक्सप्रेशन आपका आया है वो आया है A bar C plus A bar B plus B C. तो यहाँ पर इसको हम सिंप्लीफाइड रूप में हालांकि और कर सकते हैं, पर हम यहीं पे इसे छोड़ देते हैं क्योंकि आप देख रहे हो ए बार भी इसमें कॉमन आ रहा है, है ना। ए बार कॉमन होके रिजल्ट आ जाएगा सी प्लस बी, या इन दोनों में आप बी कॉमन ले सकते हैं। तो ज़्यादा हम इसमें सिंप्लीफिकेशन के चक्कर में नहीं पड़ते हैं, जो हमारा एक्सप्रेशन आ गया उससे हम सर्किट बनाते हैं। तो हमारी इनपुट हो जाएंगी ए बी सी, ठीक है। तो इसको दो तरह से बना सकते हैं, ए बी सी, तीन इनपुट हो गई। जो मैं तरीका आपको ऑप्ट करने के लिए कहती हूँ पहले उससे बना लेते हैं। ये तीन इनपुट हो गई ए बी और सी। तो हमें सबसे पहले क्या चाहिए, डिफरेंस चाहिए। तो हमने सिंपल एक एक्सोर गेट लगाया, इसमें सी को कनेक्ट करा, इसमें बी को और ए को, तो ये आ गया ए बी सी। यहाँ पे भी लिख दो ए बी और सी। ये एक्सोर गेट से क्या मिल गया आपको, डिफरेंस मिल गया डी। क्या मिला, D is equals to A XOR B XOR C. अब आपको क्या चाहिए, बोरो चाहिए। बोरो करने के लिए प्राप्त आप क्या करेंगे, आप देख रहे हो यहाँ पे क्या लगा है, और गेट, और इनके बीच में क्या लगा है, एंड गेट। तो एक दो तीन आपको एंड गेट चाहिए और एक और गेट। तो पहले जो टर्म है, पहला जो पद है वो है ए बार सी। तो यानी आपको बार की आवश्यकता है, तो बार के लिए आप ये बना लें, नोट गेट लगा लें, और ये हो गया आपका ए बार। इसी तरह से आपको बी बार की आवश्यकता तो नहीं है, केवल ए बार की आवश्यकता है, ना सी बार की आवश्यकता है। आप देख रहे हो ना आपको बी का बार चाहिए ना सी का बार। तो सिंपल आप क्या करोगे, बनाओगे एंड गेट। कितने एंड गेट, तीन एंड गेट, एक ये, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर। पहला जो एंड गेट देगा वो देगा आपको ए बार सी, दूसरा देगा ए बार बी और तीसरा देगा आपको बी सी। तो ए बार सी के लिए हमने यहाँ से लिया ए बार और सी ले लिया यहाँ से, ठीक है। इसके लिए ए बार बी, तो बी तो यहाँ से ले लिया आपने और ए बार ले लिया आपने यहाँ से, तो आ गया ए बार बी। और यहाँ क्या चाहिए आपको, बी सी चाहिए, तो सी यहाँ से ले लिया और बी ले लिया यहाँ से।
तो आप देख रहे हो आपको तीनों टर्म मिल गए, A bar B, A bar C और बी सी। अब इनकी क्या कर देनी है, ऑरिंग कर देनी है। एक तीन इनपुट का और गेट लोगे, यहाँ दिया, यहाँ पर, यहाँ पर, और ये आपको क्या मिल गया, बोरो। और बोरो का एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, A bar C plus A bar B plus B C. ठीक है, आप इसको दूसरी तरीके से भी बना सकते हो। इसका पहले हम इस पे लिख देते हैं circuit diagram, circuit diagram of full subtractor. आपको इस दूसरी तरह से इसे कैसे बना सकते हो, एक सिंपल एक्सोर गेट लोगे, ठीक है, ए बी सी तीन इनपुट हो गए, ए बी सी, ये क्या मिल गया, डिफरेंस मिल गया। आप क्या चाहिए आपको, बोरो चाहिए। बोरो के लिए आप क्या करेंगे, पहले ए बार चाहिए आपको, तो ए बार यहाँ से लिया, और क्या चाहिए, बी, ए बार के साथ क्या चाहिए, बी, तो ए बार और बी की क्या कर दी, एंडिंग। दूसरा आपको क्या चाहिए, ए बार चाहिए और सी चाहिए, तो ए बार आपने यहीं से ले लिया एक और सी ले लिया, ये एक और एंड गेट लग गया जो क्या दे रहा है, ए बार सी, ये दे रहा है ए बार बी, ठीक। और एक क्या चाहिए आपको, बी सी, जो बी और सी की क्या कर रहा हो, हमारी एंडिंग कर रहा हो, तो बी और सी यहाँ से ले लीजिए, ये बी हो गया और ये सी हो गया, एक और एंड गेट लगा दिया जो किसको दे रहा है, बी और सी को, और इन तीनों गेट की, तीनों एंड गेट की इनपुट को फीड कर दीजिए एक और गेट में, तो ये क्या मिलेगा आपको, बोरो। आप ऐसे भी इसे बना सकते हो। ठीक है बच्चों, तो कुल मिला के ये हमारा फुल सबट्रैक्टर का टॉपिक बस यहीं पे ख़त्म होता है। तो हम हमने अभी तक अर्थमेटिकल सर्किट के बारे में पढ़ा, जिसमें एडर पढ़ा, सबट्रैक्टर पढ़ा। एडर में दो टाइप पढ़े, half adder, full adder. Similarly आपने सबट्रैक्टर में भी दो टाइप पढ़े, हाफ सबट्रैक्टर और फुल सबट्रैक्टर। मैंने चारों में आपको एक ही प्रोसेस फॉलो करने के लिए कहा। हम ब्लॉक डायग्राम बनाएंगे, ट्रुथ टेबल बनाएंगे, ट्रुथ टेबल से के मैप ड्रॉ करेंगे, के मैप से आप एक्सप्रेशन निकालेंगे और एक्सप्रेशन से फिर लॉजिक सर्किट आप उसका बनाएं।
तो आप अलग अलग बुक में देखेंगे कुछ जगह नैंड गेट से बना रखा है, कुछ जगह एक्सोर गेट से बना रखा है, तो आप कंफ्यूज ना हो, सभी सर्किट सही हैं जिस तरीके से दिए हुए हैं, कुछ नैंड गेट से दिए हुए हैं, कुछ एक्सोर गेट से। तो आपको जो भी सर्किट सिंपल लगता है उस सर्किट को देख लें, या आप अपना के मैप जब सॉल्व करते हैं, के मैप से आपका जो एक्सप्रेशन आ रहा है आप उसके अनुसार उसका लॉजिक सर्किट बनाएं। ठीक है बच्चों, तो आज की क्लास बस यहीं पर हमारी ख़त्म होती है। अगली क्लास में हम पढ़ेंगे कॉम्बिनेशनल सर्किट के बारे में, और कॉम्बिनेशनल सर्किट में और बहुत सारे इंपॉर्टेंट सर्किट हमारे आएंगे, जैसे एनकोडर और डिकोडर के बारे में हम जानेंगे। उसके बाद फिर मल्टीप्लेक्सर और डीमल्टीप्लेक्सर हमारे टॉपिक हैं। तो हम नेक्स्ट क्लास में आपको बताएंगे कि एनकोडर क्या होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट डिवाइस है, क्योंकि एनकोडर का अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। जब हम डिजिटल कम्युनिकेशन करते हैं तो किसी बिट को या किसी इंफॉर्मेशन को एक प्रकार के कोड में कन्वर्ट करने के लिए एनकोडर का यूज़ किया जाता है। तो एनकोडर और डिकोडर बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये भी आपके पाँच नंबर के क्वेश्चन बनेंगे। ठीक है, तो अगली क्लास में आपको टाइम से आना है, आपको बिल्कुल भी क्लास मिस नहीं करना है। चलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।